Hello friends, welcome to our channel OM LABS. तो दोस्तों आज की इस वाली वीडियो में हम आपसे RACER Digital Stopwatch के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों इस stopwatch को हम फिजिक्स लैब में यूज करते हैं एक्सपेरिमेंट्स के लिए, और इस stopwatch को स्पोर्ट्स या एथलेटिक्स में भी यूज करा जाता है। तो इस वीडियो में हम आपको इस stopwatch के बारे में बताएंगे और हम इस वीडियो में आपको इसकी Working के बारे में भी बताएंगे।
तो दोस्तों ये है वो बॉक्स RACER Digital Stopwatch का। तो अब हम इसको खोलते हैं। तो दोस्तों जैसे आप इस बॉक्स को खोलेंगे आपको इसके साथ एक मैनुअल भी प्रोवाइड करी जा रही है। इस मैनुअल की हेल्प से आप इस stopwatch को बहुत ही आसानी से ऑपरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों कुछ ऐसी दिखती है ये RACER Digital Stopwatch। बहुत ही कॉम्पैक्ट है, plastic बॉडी है और बैक साइड पे आप यहाँ पर इसके सेल्स भी रिप्लेस कर सकते हैं। इस stopwatch के ऊपर आपको तीन ऑपरेटिंग बटन्स भी मिल जाते हैं, जिसमें जो स्प्लिट रीसेट वाला बटन है इसको मैं ए बटन कहूँगा, मोड वाले को बी और स्टार्ट स्टॉप वाले को सी। ये stopwatch काफ़ी कॉम्पैक्ट और lightweight भी है। तो अगर हम इन सारे बटन्स की ऑपरेशन के बारे में बात करें तो ए बटन से आप अलार्म टाइम अपना चेक कर सकते हैं कि आपने क्या टाइम पे अलार्म सेट करा है, और बी बटन की हेल्प से आप डिफरेंट मोड्स चेंज कर सकते हैं इस stopwatch में। और एट लास्ट सी बटन की ऑप्शन से आप मंथ डेट और डे ऑफ वीक चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं stopwatch फंक्शन के बारे में। तो जैसे आप मोड बटन दबाएंगे तो सबसे पहले stopwatch वाला फंक्शन अपेयर होता है आपकी स्क्रीन पे। तो जो सी वाला बटन है उसकी हेल्प से आप स्टार्ट या स्टॉप stopwatch को कर सकते हैं, और ए बटन की हेल्प से आप इस stopwatch को रीसेट कर सकते हैं। और इसी ए बटन की हेल्प से आप इस stopwatch में लैप फीचर भी यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे मैंने 4 पे लैप करा और फिर ये 7 पे वापस कंटिन्यू हो गया ए बटन के दबाने पर। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कुछ अलार्म की सेटिंग्स के बारे में। तो अलार्म की चाइम को ऑन या ऑफ कैसे करा जाए, आपको ए को प्रेस करके रखना है और सी को क्लिक करना है, जिसकी हेल्प से आप अलार्म के चाइम को ऑन ऑफ कर सकते हैं। और फिर आपको अलार्म को चेंज कैसे करना है या अलार्म सेट कैसे करना है, तो आपको मोड दबाना है, फिर आपका stopwatch अपेयर होगा, फिर आपको वापस मोड दबाना है और आपकी अलार्म की सेटिंग्स अपेयर हो जाएंगी। और ए को दबाने से आप आवर और मिनट में शिफ्ट कर सकते हैं, और फिर सी की हेल्प से आप उस आवर्स को भी चेंज कर सकते हैं और उस मिनट को भी चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं नॉर्मल टाइम सेटिंग के बारे में। तो अलार्म टाइम सेटिंग के बाद मोड दबाने के बाद हमें नॉर्मल टाइम सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, और इसमें भी बिल्कुल सेम अलार्म टाइम सेटिंग की तरह अगर आपको आवर्स और मिनट्स में शिफ्ट करना है तो आप एक ही हेल्प से कर सकते हैं। और आप इसमें डेट ऑफ मंथ और डे भी चेंज कर सकते हैं। और अगर आपको इनको एडिट करना है तो वही सेम जैसे हमने अलार्म में करा था, सी की हेल्प से आप मिनट, टाइम, डेट या फिर अपने डे को इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं और अपने नॉर्मल टाइम को वेरी इजीली एडिट कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं डेट ऑफ मंथ और मंथ प्लस डे भी आसानी से चेंज कर पा रहा हूँ।
तो दोस्तों ये थी Working इस stopwatch की। हमें आशा है कि आपको इसकी ऑपरेशन और इसकी Working अच्छे से समझ आ गई होगी।
तो दोस्तों अगर आपकी इस Product से रिलेटेड कोई भी इंक्वायरी है या आप इसको ख़रीदना चाहते हैं, आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं info@omlabs.in पर। आप हमारी वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं www.omlabs.in और आप इस Product को www.scientificcart.com पर भी ख़रीद सकते हैं। आप इस Product को अमेज़ॉन पर भी ख़रीद सकते हैं। आप हमारी Instagram आईडी भी विजिट कर सकते हैं om underscore labs और हमारा Facebook account OM LABS।
Thank you.